स्टान यूज और कोब्रा पोस्ट ने तीन सांसदों के नाम पर खरीदवा लिए एडमिट कार्ड और उन्हें परीक्षा दी नहीं उसके बाद भी आज उत्रप्रदेश की दस्वी की परीक्षा में वो पास हो गए मैं आपको एक बार फिर बता दूँ ये जो भी हुआ है इसमें सांसदों का कोई भी रोल नहीं था हमने उनके नाम का इस्तमाल सिर्फ इसलिए किया जैसे कि किस हद तक ये फर्जी वाड़ा चल रहा है ये सामने आ सके और ये सारे जो दस्तावेज हैं ये हम जमेदार अधिक सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा सांजय मोहन जी आपसे आखिर आपका बोर्ड इसके लिए जिम्मेदार है एक वो कदम जिससे की बचा जा सकता है इस तरह कि घटना से दुबारा तेकि आज जिस गंभीर अनिमिता का खुलासा आपके दुबारा किया गया है उसकी जितनी भी निंदा की जाए वो कम है और मैं सपस्ट रूप से ये कहने मुझे कोई संकोच नहीं है कि मादमी शिक्षा परिशत इसमें अपने दायतों से मुक्त नहीं हो सकता लेकिन इसी के साथ साथ मैं ये भी प्रशन करना चाहूंगा कि आफिरकार लोग पैसा क्यों खर्च करते हैं नकल करने के लिए क्या इस बात की आवशकता नहीं कि एववावकों को शिक्षित किया जाए और ये बताये जाए कि अगर उनके पुत्री या पुत्री बिना पढ़े परिशा देंगे तो भले ही वो परिशा उत्यूं कर लें जे आपने अपनी जमेदारी मानी है हमें उमीद है कि कदम आप अपने लेवल पे जरूर उठाएंगे सबसे आप पुर्व शिक्षा मंत्री उम्परकाश सिंग हमारे साथ हैं वो एक कदम जो इसी वक्त उठ जाना चाहिए सिंग साब मैं आप से जानना चाहता हूँ वो एक कदम जो इसी वक्त उठाना चाहिए नई सरकार को सबसे पहला कदम उन्हें नई सरकार को घोशना करना चाहिए कि सौर केंद परणाली समात की जाएगी और पूर्द की तरह परिच्छा परणाली लागू की जाएगी इस परणाली को खत्म करना आपका यह जवाब माफ कीज़ेगा हमारे पास समय बहुत बेहत काम है राजपुत साब बहुत बड़ा खुलासा जो आपके सामने रखा है इसमें लोगों की क्या जवाब है 70 फीजी हमारे दक्षत मानते हैं कि इस खुलासे के बाद अब इस एक्जाम का कोई माइने नहीं है हमें लेना होगा एक छोटा सा ब्रेक ब्रेक के बाद कुछ और एहम एक बहुत बड़ी खबर है आज स्टार न्यूस पर राट 10 बजे जरू देखिये गाज़ झाल